आज कल हम अपने आसपास अक्सर एंजियो या समाजिक संगठन के बारे में सुनते हैं लेकिन आपको पता नहीं है कि आखिर ये एंजियो होता क्या है यह काम कैसे करता है इसको चनाने के लिए पैसे कहां से आते हैं ये सारे जानकारी आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले है सबसे पहले जानते हैं कि आखिर एंजियो क्या है समाजिक संस्था यानि एंजियो क्या है NGO यानि सामाजिक संगठन ये संस्था सरकार और मिजी शेतर के बीच एक महतपुन सेतू का काम करते हैं ये संगठन जहां-जहां सरकारी पहुँच कम होती है वहां-वहां जाकर जरूत मंदों की मदद करते हैं साथ ही ये संगठन सरकार को विभीन मुद्दों पर जाकरूप करते हैं और नीती निर्माण में भी सहयोग करते हैं. ये संगठन आमनागरी को, स्वें सेमर को और समाज के वन्चित वर्गों के सहयोग से विभीन शेत्रों में कारे रत होते हैं. समाजिक संसा यानि NGO का उदेशे क्या है? NGO का उदेशे समाज के कमजोर वर्गों की सहायता करना, समाजिक कल्यान के कारे करना, परियावन की रक्षा करना और लोगों को उनके अधिकारों के प्रति जागरुप बनाना है ये संगटन विशेशकर, सिक्षा, स्वास्य, नारी सशक्तिकरन, बाल सनक्षन, नागरिक अधिकार, स्वाब लंबन, रोजगार, गरीबी उन्मूलन, प्राकर्तिक आप्दा, राहत जैसे विभिन शेत्रों में कारे करते हैं समाजिक कल्यान गरीबों, विकलांगों, विद्वाओ, अनाथों आधि जैसे वंचित वर्गों की सहाईता करना सिक्षा गरीब बच्चों को सिक्षा परदान करना, स्कूल चलाना, सिक्षा सामगरी वित्रित करना, चात्र वृत्यां देना स्वास्ते ग्रामीन शेत्रों में स्वास्ते सेवाई परदान करना, अस्पताल और क्लीनिक चलाना, निशुल्क दवाईयां वित्रिद करना पर्यावर्ण व्रिक्षा रोपन अभ्यान चलाना, जल सरंग्षन के लिए कार्य करना, लोगों को परयवन के प्रति जाग्रू करना महिला सशक्तिकरण महिलाओं को कोशल विकाश कारे करम चलाना, उन्हें स्वाबलंबी बनाने में मदद करना, घरेलू हिंसा के खिलाफ जागरू करना बाल कल्यान, बच्चों को सिख्षा और स्वास्त सेवाएं परदान करना, बाल श्रम के खिलाफ लड़ना, बच्चों के अधिकारों के प्रति जागरुक करना गरीबी उन्मोलन, गरीबों को आत्मिर्भर बनाने में मदद करना, उन्हें रोजगार के अफसर परदान करना प्राकर्तिक आपदार रहत, प्राकर्तिक आपदाओं के दोरान पीडितों को भोजन, आश्रे और चिकितसा सहाथा परदान करना भारत जैसे देश में NGO का रोल काफी एहम है, यहां की विवत्ता इसे और प्रोसाहित करती है, जो नागरिकों को समाज की मुख्यधारा से जोने का कारे करता है सामाजिक संगठोनों की भारतिय समाज में रोल गैर सरकारी समिठनों की उपस्तिती नागरीकों की आवाज को अभी व्यक्ति देकर जहभागी लोकतंद्र को सक्षम बनाती है ये कई माध्यमों से जन्नता और सरकार के बीच प्रभावी गैर राजनेतिक कड़ी के रूप में कारे करते हैं जागरुकता फेलाने, सामाजिक एक जुटता, सेवा वित्रन, परसिक्षन अध्यन और सारजनिक अपेक्षा को स्वर्देने में ये सहयोग करते हैं सरकार के प्रदर्शन पर समवादवय निग्रानी द्वारा वे राजनेतिक जवाब देही सुनिश्चित कराते हैं भोजन का अधिकार, सिक्षा का अधिकार या मन्रेगा और सबसे महतपून सूचना का अधिकार जैसे कई प्रमुक्ष विधेग गैर सरकारी संगठनों के हस्त शेप से ही पारित हुए हैं एंजियो जमीनी स्तर पर समाज को संगठित करने में महतपून भूमिका निभाते हैं साथ ही लोगों को उनके अधिकारों और हितों की वकालत करने के लिए अवश्यक ज्यान और जगरुकता फैलाकर उन्हें सशक्त बनाते हैं तो आज के लिए इस वीडियो में इतना ही अगले वीडियो में हम एंजियो के कारे और उनके कारे करने की पदती को बताएंगे साथ ही ये भी बताएंगे कि ये संगठन आर्थी घ्रूप से काम कैसे करते हैं